दोस्तों इतना मेहनत करने के बाद में हमारे चैनल पे दो चार सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, उसके बाद में दूसरे या तीसरे दिन हमारा सब्सक्राइबर ड्रॉप हो जाता है, डिक्रीज़ हो जाता है। तो ऐसा क्या गलती हम करते हैं जिससे हमारा सब्सक्राइबर ड्रॉप हो जाता है, आज के इस वीडियो में पूरा डिटेल में आपको बताने वाला हूं किस तरीके से आप काम करते हो तो आपका सब्सक्राइबर ड्रॉप हो जाता है और ऐसा क्या करोगे जिससे आपका सब्सक्राइबर ड्रॉप नहीं होगा। इतना ज़्यादा मेहनत करने के, के बाद में दोस्तों दो चार सब्सक्राइबर हमारे चैनल पर आते हैं, उसके बाद में दूसरे दिन या तीसरे दिन यूट्यूब हमारे चैनल से सब्सक्राइबर को ड्रॉप ही कर देता है। तो पूरा डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आप लोगों को किस तरीके से आपको क्या करना होगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको पूरा डिटेल में बताता हूं क्यों आपका सब्सक्राइबर ड्रॉप हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सब्सक्राइबर ड्रॉप होने के कई कारण हो सकते हैं। आप इसमें किस तरीके से सब्सक्राइबर लेकर आते हो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वही होता है। आप सब्सक्राइबर किसी से अगर एक्सचेंज करते हो, सब फॉर सब करते हो, तो उसमें आप लोगों को सबसे बड़ी गलती करते हो। गलती ये होता है कि ये जो आपका मेन चैनल होता है उससे आप किसी का चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, एक दूसरी आईडी बना लेते हो जिसमें आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई नहीं होता है, उस आईडी से किसी का वीडियो नहीं वॉच करते हो, किसी को लाइक या सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस नहीं करते हो। बस ऐसे ही सब्सक्राइबर एक्सचेंज करने के लिए दिन में दो चार लोगों का चैनल सब्सक्राइब कर देते हो, उसके बाद में वो सामने वाला भी इसी तरीके से आपके चैनल को सब्सक्राइब करता है। तो अगर इस तरीके से अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो यूट्यूब इसको स्पैम सब्सक्राइबर मानता है, उसके बाद में दूसरे दिन इसको ड्रॉप कर देता है। तो अगर आप लोग इस तरीके से करते हो तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं आप लोगों को करना है। अगर आप लोग सब्सक्राइबर किसी से एक्सचेंज करते हो तो अपने रियल चैनल से उनके वीडियो को पूरा वॉच करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, उसके बाद में फिर सब्सक्राइब करना है, उसके बाद में बेल आइकन को प्रेस करना है। तब अगर इस तरीके से अगर आप youtube Channel से अपने रियल चैनल से जिस पर आप लोग वीडियो बनाते हो, जिससे आप लोग वीडियो देखते हो, अगर उस चैनल से अगर आप किसी को सब्सक्राइब करोगे और सामने वाला भी इसी तरीके से सब्सक्राइब करेगा तो वो आपका सब्सक्राइबर कभी भी ड्रॉप नहीं होगा। और काफ़ी लोग दोस्तों एक गलती और करते हैं, जितने सारे मार्केट में ऐप चल रहे हैं, शुरुआत में ऐप से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता था, लेकिन आज के समय में कितना भी आप सब्सक्राइबर एप्लीकेशन के थ्रू बढ़ा लो, दूसरे दिन वो हंड्रेड परसेंट ड्रॉप हो जाता है। तो उसमें टाइम बर्बाद होता है आपका। अगर इस तरीके से एप्लीकेशन के थ्रू अगर आप सब्सक्राइबर बढ़ाते हो तो हंड्रेड परसेंट वो आपका ड्रॉप हो जाएगा। कितना भी आप आइडिया लगा लो अपने दिमाग से, वी पी एन ऐड कर लो या फिर वॉच हिस्ट्री डिलीट कर लो, जितना भी आपके पास जितना दिमाग है उतना लगा लोगे तभी यूट्यूब उसको स्पैम सब्सक्राइबर मानता है और उसको ड्रॉप कर देता है। तो एप्लीकेशन के थ्रू कोई भी सब्सक्राइबर आपको कभी भी नहीं बढ़ाना है। एप्लीकेशन से आप अपने चैनल का व्यूज़ बढ़ा सकते हो। तो जैसे एग्जांपल के लिए अगर सौ व्यूज़ बढ़ाते हो तो आपके पास सत्तर या अस्सी व्यूज़ बचते हैं, दस बीस व्यूज़ ही ड्रॉप करता है। लेकिन सब्सक्राइबर की बात करें तो अगर आपने दस बढ़ाया है तो वो बारह सब्सक्राइब सब्सक्राइबर को ड्रॉप कर देगा, मतलब दो ज़्यादा ही कर देगा। तो सब्सक्राइबर एप्लीकेशन के थ्रू बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है जिससे आपको आगे दिक्कत हो। उसके बाद में दोस्तों तीसरी जो गलती है, सबसे ज़्यादा गलती वही होती है, उससे क्या होता है कि किसी एस एम एम पैनल के थ्रू कोई सबसे बेकार बहुत ही सस्ता वाला सर्विस ले लेते हैं, उसके बाद में वो अपने चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ा लेते हैं। जो जो एस एम एम पैनल के थ्रू जितने सस्ते सब्सक्राइबर मिलते हैं, जैसे 200, 400, 500 में 1000 सब्सक्राइबर अगर मिलता है, अगर वहाँ से आप लोग सब्सक्राइबर बढ़ाते हो तो 100% वो भी ड्रॉप हो जाता है और सबसे ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है। वो जो सब्सक्राइबर मिलते हैं एस एम एम पैनल के थ्रू जो सबसे चीप प्राइस में होते हैं, उसमें मोबाइल नंबर वेरीफाई नहीं होता है और वो फिर बेल आइकन को भी प्रेस नहीं करते हैं। जैसे मतलब बोट होता है, वो कहने का मतलब यह होता है कि बोट होता है, उसमें अगर आप अपने चैनल का लिंक डालोगे तो 10-15 मिनट के अंदर अंदर आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर वो ला कर दे देगा और आपसे जो पैसा लेना हो दो चार सौ पाँच सौ जो भी लेना है वो ले लेगा। उसके बाद में दूसरे दिन आपका पूरा सब्सक्राइबर डाउन डाउन हो जाएगा, उससे ज़्यादा ही डाउन हो जाता है कभी-कभी। तो सस्ते के चक्कर में आपको अपना पैसा और टाइम बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना है। और कंटिन्यू काफ़ी लोग ये काम करते हैं, जैसे मान लीजिए सब और सब दिन में दस दस बार बीस बीस बार कर देते हैं, तो ये ज़्यादा स्पैम में चला जाता है। डेली अगर आपको सब और सब करना है तो 5 कर दीजिए, उसके बाद में फिर अगले दिन 5 करिए या फिर सुबह या शाम के टाइम करिए। इस तरीके से अगर आप करोगे तो वो ड्रॉप नहीं होगा। उसी तरीके से अगर अगर आप एस एम एम पैनल के थ्रू अगर सब्सक्राइबर लेते हैं सस्ता वाला, तो 2 4 5 ही सब्सक्राइब सब्सक्राइबर लीजिए। ऐसा नहीं है कि मतलब सस्ता मिल रहा है तो आप 1000 तुरंत ले लीजिए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप लोग इस तरीके से करोगे तो आपका सब्सक्राइबर डाउन हो जाएगा। और अभी अभी फ़िलहाल में दोस्तों यूट्यूब का एक अपडेट आया है कि अगर आपके पास, जैसे मान लीजिए कि मेरा चैनल है, मेरे चैनल पे लगभग 30 सब्सक्राइबर डाउन हुए हैं, तो वो सब्सक्राइबर क्यों डाउन हुए हैं इसको भी आप लोगों को समझना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि मेरा एक चैनल है और किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया था, अगर उनका वो चैनल टर्मिनेट हो गया है या फिर कोई जो कम्युनिटी गाइडलाइन होता है उसका उल्लंघन किया है, तो वो चैनल यूट्यूब ने डिलीट कर दिया अपने पास से, तब भी वो सब्सक्राइबर काउंट में रहता है। और इसी तरीके से अगर किसी ने आपके चैनल को इस तरीके से सब्सक्राइब किया, जैसे उसमें मोबाइल नंबर लिंक ना किया हो या फिर उस आईडी से अब वो वॉच ना कर रहा हो, काफ़ी पुराना आईडी हो और वो भूल गया हो अपना आईडी पासवर्ड, तो वो भी यूट्यूब स्पैम में काउंट करके सारे ड्रॉप कर दिया है। लगभग 30 सब्सक्राइबर मेरे ड्रॉप हुए हैं और काफ़ी लोगों के ड्रॉप हुए हैं, तो इसमें कोई भी चिंता की बात नहीं है। जो स्पैम सब्सक्राइबर थे, मतलब किसी काम के नहीं थे, इनएक्टिव सब्सक्राइबर थे, उसको यूट्यूब ने भी ए, उसको अनसब्सक्राइब कर दिया है, मतलब डिक्रीज़ कर दिया है। तो मतलब काउंट करके क्या फ़ायदा, जितने लोगों का बिना मतलब का सब्सक्राइबर पड़े हैं वो वॉच नहीं करते हैं या फिर देखते ही नहीं है, वो आईडी इनएक्टिव हो चुकी है, तो उसको अनसब्सक्राइब करना ही मेरे हिसाब से बेहतर होगा।
अगर आप लोग सब्सक्राइबर, अच्छा सब्सक्राइबर लेना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक एसएमएम पैनल का लिंक आपको मिल जाएगा। चौबीस सौ रुपये में एक हज़ार सब्सक्राइबर आपको मिलेगा लाइफ टाइम गारंटी के साथ में। अगर आप लेना चाहते हो तो मिनिमम हंड्रेड सब्सक्राइबर का ऑर्डर लगा के देख सकते हो और आपके पास जो सब्सक्राइबर आएगा वो रियल सब्सक्राइबर आएगा और कभी भी डाउन नहीं होगा। तो थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लगेगा, लेकिन आपका जो सब्सक्राइबर आपके पास आएगा वो हमेशा के लिए आपके चैनल पे रहेगा। और चैनल अगर आप शुरुआत करते हो और अपने चैनल से कुछ पैसा कमाना चाहते हो तो थोड़ा सा तो आपको इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। अगर दो चार हज़ार रुपये इन्वेस्ट नहीं करना कर पाते हो तो फिर मेरे हिसाब से बेकार है, आपका टाइम वेस्ट होगा। अगर आप दो चार हज़ार बचाने के चक्कर में आपका दो साल बर्बाद हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैसा नहीं, टाइम है, क्योंकि आने वाले दिनों में पैसा आप कमा लोगे लेकिन टाइम आपको वापस नहीं मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि थोड़ा सा पैसा ज़्यादा लगेगा, लेकिन आपके पास जो सब्सक्राइबर आएगा वो लाइफ टाइम आपके पास रहेगा और आपके दिमाग से एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करने का जो क्राइटेरिया है वो भी ख़त्म हो जाएगा। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आप एक दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर देते हो तो सब्सक्राइबर कंप्लीट करने का जो आपके पास दिमाग में चल रहा है हमेशा वो आपके दिमाग से निकल जाएगा। वो ऑटोमेटिक जितना भी सब्सक्राइबर उसको देना होगा डेली आपको वो सब्सक्राइबर देता रहेगा और आप अपने कंटेंट को और अपने चैनल पे काम करोगे, वीडियो डालोगे तो सब्सक्राइबर वाला दिमाग से अपने काम जो है वो ख़त्म हो जाएगा। जैसे सब और सब किसी से करते हो तो दिन में दस लोगों से करते हो तो कितना ज़्यादा टाइम आपको लगता है, उसका वीडियो वॉच करते हो, लाइक करते हो, कमेंट करते हो, सब्सक्राइब करते हो, उसके बाद में फिर रिक्वेस्ट करते हो, काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हो और काफ़ी लोग तो चीटिंग भी कर लेते हैं, सब्सक्राइबर करने के बाद में अनसब्सक्राइब भी कर देते हैं। तो ये जो सब्सक्राइबर एक्सचेंज करने में टाइम बर्बाद करते हो या फिर एप्लीकेशन के थ्रू या फिर एसएमएम पैनल जो सस्ते के चक्कर में आप फंस जाते हो, आपका पैसा बर्बाद हो जाता है, इन सब चक्कर से निकल कर आप एक दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दो और आपके पास सब्सक्राइबर आता रहेगा और अपना जो वीडियो बनाने का टाइम में आप अपना टाइम दोगे, उसके बाद में अपना चैनल पे जो भी आप कंटेंट बनाते हो उस पर ज़्यादा कंटेंट पे अपने ध्यान दोगे तो सब्सक्राइबर तो ऑटोमेटिक आपका कंप्लीट होता रहेगा। इधर आप वीडियो पे काम कर पाओगे जिससे आपका वॉच टाइम बढ़ेगा और वॉच टाइम चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम बढ़ाने के लिए सेम इसी तरीके से आपको करना है। सब्सक्राइबर को एक दो हज़ार रुपये लगा करके साइड में रख दीजिए, उसके बाद में अपने चैनल पे कंटिन्यू काम करना शुरू कर दीजिए, जिससे आपका सब्सक्राइबर पर जो आपका हमेशा दिमाग लगा रहता है कि सब्सक्राइबर मेरा कब कंप्लीट होगा, ये तो आपसे के दिमाग से निकल जाएगा। उसके बाद में कंटेंट पे आपका ध्यान जाएगा, तो कंटेंट आप बनाते रहोगे तो व्यूज़ आएगा, व्यूज़ आएगा तो वॉच टाइम बढ़ेगा आपका, और वॉच टाइम बढ़ेगा दोस्तों अगर ऑर्गेनिक व्यूज़ आने लगेंगे तो आपके चैनल पे ऑर्गेनिक भी सब्सक्राइबर आने लगेंगे। तो इस तरीके से आप अपने चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा कर सकते हो और ये सब टाइम वेस्ट करने के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं फंसना है। एक्सचेंज करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और एप्लीकेशन के के थ्रू अगर आप करोगे, किसी चैनल पे अपने सब्सक्राइबर बढ़ाओगे तो वो भी डाउन हो जाता है। तो इन सब चक्कर में बिल्कुल भी नहीं फंसना है। एक दो हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट अगर करना चाहते हो तो कर दी, कर सकते हो, अगर तो कर दीजिए, क्योंकि इसमें टाइम आपका नहीं लगेगा। जो आपको सब्सक्राइबर मिलेगा लाइफ टाइम मिलेगा, उसके बाद में सब्सक्राइबर कंप्लीट करने का जो आपके दिमाग में बात हमेशा चलता रहता है वो भी निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर भी पूरा कर लोगे और टाइम भी आपका वेस्ट नहीं होगा। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो और अच्छे जगह इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि कई जगह आप लोग पैसा बर्बाद कर देते हो अपना और सब्सक्राइबर तो मिलते हैं लेकिन वो फिर ड्रॉप हो जाते हैं, फिर आपको पछताना पड़ता है कि सस्ते के चक्कर में फंस फंस गया मैं। तो इस तरीके से बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। अगर आप सब्सक्राइबर रियल सब्सक्राइबर लेना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग उसको देख सकते हो, मिनिमम ऑर्डर लगाकर चेक कर सकते हो। अगर आपको अच्छा लगे या सब्सक्राइबर जेन्युइन लगे तो उसको परचेज कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा सब्सक्राइबर किस तरीके से ले सकते हैं और जो सब्सक्राइबर ड्रॉप होता है उससे किस तरीके से हम बच सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो में दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों, थैंक यू.